Hello friends, welcome back to my channel chef D D V Bakerbynature recipes में आप सबके लिए फिर से एक बहुत ही अच्छे cake की रेसिपी लेकर के आई हूँ। इसमें मैंने जितने भी ingredients यूज़ किए हैं वो सारे के सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हमने अपने सारे ड्राई ingredients को एक साथ मिक्सअप कर लिया है और उसे अच्छे से छान लिया है। जैसा कि हम सब हमेशा ऐसा जानते हैं कि छानना बहुत कंपलसरी होता है ड्राई ingredients को, जिससे हमारा जो cake है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है और बहुत ही ज़्यादा fluffy बनता है। अगर आप एक से दो बार इसे इस तरीके से छानते हैं तो और भी अच्छा प्रोसेस होगा और बहुत अच्छा आपका cake रेडी होगा। तो सारे ड्राई ingredients को मैंने यहाँ पर छान लिया है और ये मैंने इसमें डाल दिया half cup sugar powder. Sugar powder डालना ज़्यादा अच्छा होता है क्रिस्टल शुगर की जगह, क्योंकि ये बहुत अच्छे से cake में मिक्स हो जाता है और इसके छोटे-छोटे जो दाने हैं वो नहीं आते। बट अगर आपके पास बिल्कुल बारीक शुगर है तो उसे बिना पीसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने यूज़ किया है one by four cup of refined oil और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ सारे ड्राई ingredients के साथ। और अब हम इसका एक लम्प फ्री बहुत ही अच्छा बैटर रेडी करेंगे मिल्क के साथ। आप देख सकते हैं कि मैंने जो मिल्क यूज़ किया है वो बिल्कुल गर्म है। यस, बिल्कुल गर्म दूध, बिल्कुल उससे भाप निकल रहा है, ऐसा दूध मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। बिल्कुल रिलैक्स रहे, बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही डिलीशियस सॉफ्ट टेक्सचर का cake आपका बनकर रेडी होने वाला है। आ, जब तक ये बैटर हम रेडी कर रहे थे तब तक मैंने अपना जो OTG है उसे pre heat कर लिया है 10 मिनट के लिए 170 डिग्री सेल्सियस पर। अगर आप इसे माइक्रोवेव में बना रहे हैं तो आपको इसे 15 से 20 मिनट के लिए बेक करना होगा 180 डिग्री सेल्सियस पर। अपने माइक्रोवेव को पहले से आप pre heat कर लें। ये देखिए, ये सारा का सारा दूध डाल दिया है मैंने और अब मैंने यहाँ पे डाला है half tablespoon of lemon juice. अगर आपके पास lemon juice नहीं है तो आप इसकी जगह vinegar भी यूज़ कर सकते हैं, बट lemon juice से इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा बन करके आता है। हमारा लम्प फ्री बैटर रेडी हो चुका है। मैंने यहाँ पर देखिए ये 9 इंच का cake टिन है, आ, जो लोफ पैटर्न पे है, आ, जो ब्रेड लोफ बनते हैं उस तरह का पैटर्न मैंने यहाँ पे यूज़ किया और उसमें ये सारा का सारा बैटर मैंने ट्रांसफ़र कर दिया था और अच्छे से इसको टैप करना हो। और ये देखिए ये, आ, ड्राई फ्रूट्स में मैंने जो, आ, टूटी फ्रूटी होती है उसकी जगह इस बार यूज़ किया था आम पापड़ा। ये अलग-अलग फ्लेवर्स के आम पापड़ा है, रेड कलर पे है, आ, ग्रीन जो कच्चा mango का फ्लेवर होता है और येलो जो, आ, पका हुआ mango का फ्लेवर होता है वो मैंने यहाँ पर इस बार यूज़ किया है। तो ड्राई फ्रूट में आप कई तरह के ऑप्शंस अवेलेबल हैं, उसे कर सकते हैं। और ये देखिए ठीक 40 मिनट्स के बाद मेरा ये जो cake है परफेक्टली बेक्ड होकर के मैंने इसे बाहर निकाल लिया है। आप इसका कलर देख सकते हैं और जो ऊपर से हमने इसमें आम पापड़ा डाला था ड्राई फ्रूट की जगह टूटी फ्रूटी की जगह वो बहुत ही सुंदर आया। साथ ही इसका टेस्ट जो है cake cake में बहुत अच्छा फ्लेवर लेकर के आता है। टूटी फ्रूटी आप हमेशा ही ट्राई करते हैं, एक बार ये आम पापड़ा ज़रूर ट्राई करें। और अच्छे से स्लाइसेस, जिस तरह की स्लाइसेस आपको कट करनी है उतने बड़े स्लाइसेस या उतने थिन या थिक स्लाइसेस आप इसे कट करके रेडी कर ले। आपको अंदर का टेक्सचर दिखा रही हूँ, बहुत ही प्यारा गोल्डन कलर और बिल्कुल परफेक्टली बेक्ड है। बहुत ही सुपर स्पॉन्ज cake बन करके तैयार हुआ था और इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही थी। आ, mango का फ्लेवर मैंने ऊपर से इसमें डाला है क्योंकि ये जो आ, mango के बार्स मैंने डाले हैं तो उससे mango का थोड़ा सा फ्लेवर आता है। आप चाहें तो mango का एसेंस भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, mango cake भी कह सकते हैं आप इसे, बट मैंने mango bars के साथ बनाए थे तो बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आया था। हाँ, अब इस तरह के Cakes को अगर आपको डिलीवर करना है तो इसे कैसे डिलीवर करें वो भी मैंने इसमें आगे आपको दिखाया है, तो वीडियो पूरी देखें। बहुत ही छोटी सी वीडियो है, कोई बहुत लेंदी वीडियो मैंने यहाँ पर नहीं बनाई है। आ, ये cake मुझे डिलीवर करना था रायगढ़ में किसी को, तो ये मैंने उनके लिए प्रिपेयर किया था और इसे किस तरह से बॉक्स में मैंने प्रिपेयर किया है वो आप देख सकते हैं आगे। सारे स्लाइसेस पहले मैंने कट कर लिए और स्लाइसेस को बहुत अच्छे से आपको ठंडा होने देना है। गरम-गरम स्लाइसेस बिल्कुल भी आपको पैक नहीं करना है, नहीं तो आपका cake एक से दो दिन में ख़राब हो जाएगा और उसमें बहुत ज़्यादा वाटर वेपर आ जाएगा, भाप आ जाएगा, जिससे cake में पानी पानी सा हो जाएगा और वो स्टिकी हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरह के बॉक्सेस मिलते हैं मार्केट में। Chocolate की मेरी वर्किंग है तो उसमें भी काफ़ी तरह के बॉक्सेस मैं ऑनलाइन मंगाते रहती हूँ, तो वो बॉक्सेस मेरे पास बचे हुए रहते हैं। उसी बॉक्सेस को मैंने यहाँ पे यूज़ किया है इस cake को डिलीवर करने के लिए। तो पहले मैंने इस तरीके से बॉक्स बना लिया जो ऊपर से ट्रांसपेरेंट है, तो ट्रांसपेरेंट बॉक्स में Chocolate या कोई भी डेजर्ट आप अगर पैक करके डिलीवर करते हैं तो बहुत ही सुंदर लुक आता है। तो ये देखिए इस तरीके से पहले बॉक्स हमने क्रिएट किया और इसके सेंटर में आप कोई भी बटर पेपर या कोई इस तरह का पेपर जिसमें मॉइस्चर ना आए वो आपको डालना। ये देखिए मैं अपने रोटी के बॉक्सेस में इस तरह का एक क्लॉथ पेपर रखती हूँ या कुछ आ, कुछ हद तक पेपर भी होता हो और कपड़े का भी फॉर्म है, वो मैंने सबसे पीछे लाइनर में डाला। और उसके बाद ये जो स्लाइसेस कट करके रखे थे उसे थोड़ा सा टिल्टेड करके, बिल्कुल स्ट्रेट ना खड़ा करें, थोड़ा सा टिल्ट करके करेंगे तो अंदर का जो टेक्सचर है वो भी आपको ट्रांसपेरेंसी में दिखेगा और cake का जो ऊपर का कलर है वो भी आपको बहुत अच्छे से लुक पे आएगा। तो इस तरीके से मैंने सारे के सारे स्लाइसेस को इस तरीके से अरेंज कर लिया था और मेरा ये जो बॉक्स है इस तरीके से रेडी हो गया था। तो जब मैंने इसे डिलीवर किया तो जिन्हें मैंने दिया था उन्हें भी ये बहुत पसंद आया, क्योंकि लुक वाइज भी ये ट्रांसपेरेंसी बाहर से नज़र आ रही थी, साथ ही इस cake का टेस्ट भी बहुत ही प्यारा था। अपना लोगो स्टिकर लगाएं और इसे लाइक सब्सक्राइब करें।